हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी स्टोरी हाइड कैसे कर सकते हैं। जब आपका मन करे तब आप किसी को भी अपनी स्टोरी दिखा सकते हैं, और जब आपका मन करे, आप चाहते हैं कि आपके पास कोई सीक्रेट स्टोरी है और आप चाहते हैं कि उस स्टोरी को कुछ लोग नहीं देखें, बाकी सब देखें, तो ये कैसा पॉसिबल। आज मैं बात करूंगा स्टोरी प्राइवेसी की। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं Tech Gori. तो सबसे पहले दोस्तों आपको इस वीडियो को एक लाइक कर देना है ताकि मुझे आपसे मोटिवेट मिलता रहे। और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर देना है और साथ में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना है ताकि हमारी हेल्पफुल वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। दोस्तों स्टोरी हाइड आप हर कहीं कर सकते हैं, Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp, ठीक है। मैं चारों चीज़ का आपको स्टोरी हाइड करना बताऊंगा और दिखाऊंगा कि कैसे हम कुछ लोगों को अपनी स्टोरी हाइड कर देंगे और कुछ लोगों को हम अपनी स्टोरी दिखाएंगे। तो चलिए मैं लेके चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। तो गाइज मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल में और यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको Facebook में दिखाऊंगा स्टोरी हाइड कैसे करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम आ चुके हैं और यहाँ पे स्टोरी पे हम क्लिक करेंगे जस्ट, और यहाँ पे जो है ना हम जो है एक स्टोरी ऐड कर देते हैं, ठीक है। सिंपल मैंने ये जो एक फ़ोटो है मेरी, ठीक है, ये मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। अब हमें यहाँ पे जो है स्टोरी प्राइवेसी ये है, यहाँ पे एक ऑप्शन यहाँ पे आप देख रहे हैं प्राइवेसी का, यहाँ पे हम सिंपल क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पब्लिक, तो ये पब्लिक में तो सारा जो भी आपके साथ ऐड होगा नहीं भी होगा वो भी देख सकता है। लेकिन अगर आप फ्रेंड पे करेंगे यहाँ पे तो जो आपके साथ ऐड है ना Facebook में खाली वही देख सकते हैं यहाँ पे आपकी स्टोरी। अगर आप पब्लिक पे करेंगे तो जो आपके साथ ऐड नहीं होगा वो भी स्टोरी देख सकता है। तो यहाँ पे आप इस चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं, फ्रेंड मतलब जो आपके ओनली फ्रेंड है Facebook में वही यहाँ पे आपकी स्टोरी देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमारे फ्रेंड भी कुछ कुछ फ्रेंड हमारे नहीं देखें हमारी स्टोरी ये, तो आप यहाँ पे जो है हाइड स्टोरी फ्रॉम ये वाला ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जिसे चाहे उसे आप अपनी स्टोरी हाइड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारे फ्रेंड जितने भी Facebook में आपके ऐड हैं वो सब यहाँ पे आ जाएंगे, या आप ऊपर सर्च भी कर सकते हैं जिसको भी आपको हाइड करना है, ठीक है। तो सिंपल मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे यहाँ पे दो चार फ्रेंड मेरे हैं, इनको मैं यहाँ पे चलिए ये मैंने सेलेक्ट कर दिए हैं यहाँ पे, और उसके बाद मैं यहाँ से बैक हो जाता हूँ। तो चार मैंने यहाँ पे अपने ये फ्रेंड हाइड कर दिए, यानी ये मेरी स्टोरी आप नहीं देख पाएंगे। तो इस चीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है हम बैक हो जाएंगे, ठीक है। अभी ये अपडेट हो गया है, ठीक है। ये जो चार लोग मैंने यहाँ पे हाइड किए हुए हैं ना वो मेरी स्टोरी अब नहीं देख पाएंगे। अदरवाइज़ जितने भी मेरे यहाँ पे फ्रेंड हैं वो सभी यहाँ पे मेरी स्टोरी देख पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे सिंपल हम शेयर पे क्लिक करके अपनी स्टोरी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप Facebook में अपनी हाइड कर सकते हैं स्टोरी, किसी भी मतलब किसी को भी आप नहीं दिखाना चाहते हैं इस तरीके से। अब मैं आपको लेके चलता हूँ Instagram पे, ठीक है। अब सिंपल हम Instagram को ओपन कर लेंगे यहाँ पे, और Instagram में भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों हम अपनी स्टोरी पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमें करना है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना साइड में आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करके स्टोरी पे हमें क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, हाइड स्टोरी फ्रॉम, ठीक है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। और जिससे भी आप हाइड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि देखिए ये फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इनको सेलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे ये मैंने इनको कर दिया है और इसके बाद हम बैक हो जाएंगे, ठीक है। अभी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, पांच लोगों को ऐड कर दिया। अब जो है ना यहाँ पे मैं डन करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे फिर से डन करेंगे। अब मैं यहाँ पे कोई भी स्टोरी ऐड करूँगा अपनी, तो जो है जो पांच जो लोग मैंने सेलेक्ट किए हैं यहाँ पे सेटिंग पे, ये सब मेरी स्टोरी नहीं देख पाएंगे। तो इस चीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। इसके नीचे एक और ऑप्शन है क्लोज़ फ्रेंड का, ठीक है। यहाँ पे जो है आप अपने क्लोज़ फ्रेंड को ही अपनी स्टोरी दिखा सकते हैं, ठीक है, अदरवाइज़ कोई भी नहीं देखेगा, ठीक है। Share your story only specific people, जिसको आपने फॉलो किया होगा ना Instagram पे, उनको आप यहाँ पे जो है, जैसे कि मैंने यहाँ पे इनको फॉलो किया हुआ है तो हम इनको सेलेक्ट करके ओनली इन्हीं को अपनी स्टोरी दिखा सकते हैं। अदरवाइज़ जितने भी मेरे पास अभी फॉलोवर हैं मेरे, वो मैं यहाँ पे हमारी स्टोरी नहीं देख पाएंगे। इस चीज़ को भी आपको समझना है। और इसको हम अभी अनटिक कर देते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन और है रिप्लाइंग का, अलाउ मैसेज रिप्लाई, ठीक है। जब भी यहाँ पे कुछ तीन ऑप्शन है, ये देखिए ऑफ, ये चीज़ जो है आपको यूज़ करनी है। बड़े बड़े एक्टर को मैंने देखा है कि वो इस चीज़ का यूज़ करते हैं, जब भी वो अपनी स्टोरी ऐड करते हैं Instagram पे तो वो इस चीज़ को ऑफ करके रखते हैं, ताकि जो भी उनके फॉलोवर हैं वो जो है उनको मैसेज ना कर पाए स्टोरी में, ठीक है। तो इस चीज़ को अगर आप अपनी स्टोरी को ऐड करते हैं और आप चाहते हैं कि कोई भी आपके फॉलोवर जो है आपको मैसेज ना कर पाए स्टोरी में, ठीक है, कम जो मैसेज का सेक्शन होता है, comment सेक्शन होता है स्टोरी के नीचे, वो यहाँ पे ऑफ हो जाएगा। बड़े बड़े एक्टर इस चीज़ का यूज़ करते हैं और आप भी इस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अगर आप चाहे तो। और इसके बाद यहाँ पे एक पीपल यू फॉलो, ठीक है, जिसको भी आपने फॉलो किया, आप चाहते हैं कि हाँ खाली वही आपको जो है आपकी स्टोरी में रिप्लाई करें स्टोरी के ऊपर जिसको आपने फॉलो किया, तो इस चीज़ का आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि सभी आपकी स्टोरी में जो है रिप्लाई करें, ठीक है, मैसेज रिप्लाई करें, तो वो सब चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे कुछ ऑप्शन है सेव स्टोरी टू गैलरी, इसको आप ऑन करके रख सकते हैं, ठीक है। इसको आपको जब भी ज़रूरत पड़ती है तब आप इसे ऑन कर सकते हैं और जब आपको ज़रूरत ना हो तो आप इसे ऑफ कर सकते हैं। इसका ये होता है कि जब भी आप अपने Instagram स्टोरी ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिक आपकी गैलरी में Instagram की स्टोरी जो है सेव हो जाएगी। तो उस स्टोरी को आप अपने WhatsApp status भी लगा सकते हैं या अदर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी आप अपने शेयर कर सकते हैं स्टोरी के साथ में। तो ये है। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है शेयर स्टोरी टू आर्काइव, इस चीज़ को भी आपको ऑन करके रखना है।
ताकि जो है जब भी आप अपनी स्टोरी जो है डिलीट वगैरह कर देते हैं 24 घंटे के बाद, 24 घंटे के बाद जो भी स्टोरी एंड हो जाती है ना वो आपकी इस फोल्डर में चल जाती है आर्काइव में, ठीक है। तो वहाँ पे ये फोल्डर में आप देख सकते हैं जो भी आपने स्टोरी लगाई थी, अभी एक मंथ तक आपने क्या क्या स्टोरी लगाई थी वो सब आप यहाँ पे इसको ऑन करके रखिएगा, ताकि Instagram का ये आर्काइव का फोल्डर डेटा आपका जो है एक जगह पे रहेगा और आप उसे ईजिली तरीके का खाली आप उसे देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे एक ऑप्शन है शेयरिंग का, ठीक है, अलाउ शेयरिंग टू स्टोरी, यानी जब भी आप Instagram पे कोई न्यू पोस्ट ऐड करेंगे तो आपकी उस पोस्ट को कोई भी आपके फॉलोवर अगर उनको पसंद आती है तो वो उस पोस्ट को अपनी स्टोरी में ऐड कर पाएँ और उसके साथ में आपका यूज़र नेम भी आएगा और पोस्ट भी आएगी। तो इस चीज़ को आप ऑन करें। अगर आप नहीं चाहते कि आपकी स्टोरी मतलब आपकी पोस्ट को जो भी आपने न्यू पोस्ट Instagram में ऐड की है उसको कोई भी शेयर ना करें अपनी स्टोरी में या कहीं भी उसको मैसेज में ना भेजें, तो ये दोनों ऑप्शन इस चीज़ के लिए है, ठीक है। ये दोनों ऑप्शन आप ऑन कर सकते हैं और ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद लास्ट ऑप्शन है यहाँ पे share your story to Facebook, ठीक है। इसको आप चाहे तो ऑन कर सकते हैं और आपकी इच्छा है तो आप इसे ऑफ भी रख सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपकी Instagram स्टोरी आपकी ऑटोमेटिक Facebook में भी स्टोरी में ऐड हो जाए तो आप इस चीज़ को ऑन सक-, कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर कोई चीज़ आपको इनमें समझ में नहीं आ रही है दोस्तों तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इसके बाद हम सिंपल डन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे फिर से डन पे क्लिक कर देंगे तो ये हो चुका है, ये मैंने आपको बताई। उसके बाद सिंपल आप यहाँ पे कोई भी स्टोरी जो है ऐड कर सकते हैं अपनी, ठीक है। अभी बैक हो जाते हैं हम। अभी मैं आपको यहाँ पे WhatsApp के लिए भी बता देता हूँ स्टोरी हाइड कैसे करते हैं। WhatsApp को ओपन कर लिया मैंने, यहाँ पे हम स्टेटस के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और स्टेटस प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे गाइस आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है। फर्स्ट वाला ऑप्शन है माई कॉन्टैक्ट, जितने भी आपके सेव नंबर है मोबाइल में जो आपने सेव किए हुए हैं वही आपका स्टेटस देख पाएँ, तो आप इस चीज़ को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ जो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं है वो नहीं देख पाएंगे आपकी जो है स्टेटस को, ठीक है। और यहाँ पे माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट, यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे कुछ लोगों को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ भी है हाइड स्टेटस फ्रॉम, ठीक है। यानी आप चाहते हैं इन लोगों से जो है, यहाँ पे मैंने और भी सेलेक्ट कर दिए हैं, ये लिए मैं चाहता हूँ इन सभी से मुझे जो अपनी स्टेटस को हाइड करना है, यानी ये, ये सभी रेड जो आप दिख रहे हैं ये कोई भी मेरी यहाँ पे स्टेटस नहीं देख पाएगा क्योंकि मैंने इनको सेलेक्ट किया है। अदरवाइज़ जितने भी नीचे हैं ना ये सब मेरी स्टेटस को यहाँ पे WhatsApp में देख पाएंगे। तो इसको आप जो है हाइड कर सकते हैं कुछ स्पेसिफिक लोगों से। और अगर आप चाहते हैं यहाँ पे ओनली शेयर विद, लास्ट का ऑप्शन है ओनली शेयर विद, यहाँ पे आपको सिंपल क्लिक कर लेना है सबको, ठीक है। यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। आप चाहते हैं इनके साथ मैं अपना स्टेटस शेयर करना चाहता हूँ तो लीजिए इनको आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे, इस तरीके से ग्रीन टिक आ रहा है, ठीक है। और ये देखिए आप इस तरीके से आप यहाँ पे इनके साथ देखिए थर्टी वन पीपल मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है और इकतीस लोग यहाँ पे मेरी स्टेटस को यहाँ पे देख पाएंगे। इसके बाद यहाँ पे हम सिंपल क्लिक कर देंगे, ये साइन है यहाँ पे, ये पे तो ओनली शेयर विद मैंने जो थर्टी वन पीपल यहाँ पे किए हुए हैं वही मेरा स्टेटस देख पाएंगे, अदरवाइज़ जितने और कॉन्टैक्ट हैं मेरे यहाँ पे सेव वो नहीं देख पाएंगे। तो इस चीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद डन पे हम क्लिक कर देंगे। अभी मैं आपको यहाँ पे दोस्तों Messenger के लिए भी बता देता हूँ। Messenger को ओपन करेंगे सिंपल, और जैसे Facebook में मैंने आपको बताया सेम यहाँ पे भी वही प्रोसेसिंग है। यहाँ पे आपको चैट पीपुल एंड यहाँ पे आपको story, ठीक है, थर्ड नंबर। और इसके बाद यहाँ पे हम ऊपर story पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जो है ना एक फ़ोटो मैं यहाँ पे लेके आ जाता हूँ, ठीक है। ये फ़ोटो मैं लेके आ गया हूँ। यहाँ पे नीचे आप जो है साइड में देखिए आप यहाँ पे प्राइवेसी का ऑप्शन है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और सिंपल यहाँ पे आप तीन तीन ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। सेम वही ऑप्शन है कि जो आपके साथ ऐड होंगे नहीं भी होंगे वो सभी आपके साथ सब देख सकते हैं, यानी ऐड वाले भी और बिना ऐड वाले सब यहाँ पे पब्लिक आपके जो है story को देख पाएंगे। अगर आप यहाँ पे फ्रेंड ओनली, तो जो आपके Facebook में फ्रेंड हैं वही आपकी यहाँ पे story देख पाएंगे। और कस्टम में क्लिक करके आप किसी कितने जो आपके फ्रेंड है जिसको आप दिखाना चाहते हैं उनको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपके Facebook फ्रेंड है सब यहाँ पे आ जाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने हैं कस्टम में कि मैं चाहता हूँ कि इन सबको मैं दिखाऊं, अदरवाइज़ किसी को भी मैं नहीं दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप कस्टम का यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर लेना है सिंपल। और कस्टम यहाँ पे देखिए आठ लोगों के साथ मैं यहाँ पे अपनी story शेयर कर रहा हूँ, अदरवाइज़ कोई भी मेरी यहाँ पे story नहीं देख पाएगा। उसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करके यहाँ पे हम सेव पे क्लिक कर देंगे। तो आई होप दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं मिलूंगा दोस्तों आपको एक नेक्स्ट हेल्पफुल वीडियो के साथ में। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। सो बाय बाय दोस्तों।